क्वेश्चन थर्ड है, farce is a kind of comedy which include situations and dialogues that are ridiculous, exaggerated and even absurd. तो देखिए, Farce एक प्रकार का कॉमेडी है जो कि ऐसे सिचुएशन वहाँ पे डालता है, ऐसे डायलॉग वहाँ पे डालता है जो कि ridiculous होते हैं, बेतुके होते हैं और काफ़ी ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के उसमें शब्दों का यूज किया जाता है और कभी-कभी बेहुदा भी होते हैं। हमको इन्हीं चीज़ों को इवैल्यूएट करना है जो प्ले हमने पढ़ा हुआ है The Proposal, कि The Proposal जो है ना एक Farce के कैटेगरी में क्यों आता है। जैसे कि हम जानते हैं इसके जो करेक्टर हैं वो जो है बहुत ही छोटी-छोटी बातों को बढ़ा बढ़ा कर यूज करते हैं, छोटी-छोटी बातों पे लड़ने लगते हैं और जो राइटर है उसने कई सारे ऐसे वर्ड का यूज किया है जो कि निश्चित तौर पे Farce के कैटेगरी में आते हैं। तो चलिए फिर इसके आंसर को 120 वर्ड्स में हम लोग कंप्लीट करते हैं।
अब इसका आंसर है कि The Proposal is an example of a farce because the main characters Lomo and Natalia are both extremely sensitive and prone to fighting over minor concerns such as oxen meadows and pet dogs. तो जो Proposal है ना एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है Farce का, क्योंकि इसके जो मेन करेक्टर हैं लोमो और नतलाया, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव हैं, बहुत ही एक्सट्रीमली सेंसिटिव हैं और साथ ही साथ हमेशा लड़ने के लिए तैयार रहते हैं बहुत ही छोटी-छोटी बातों को लेके, जैसे कि ऑक्सन मीडोज के ऊपर और जो पालतू कुत्ते हैं दोनों उसके ऊपर। आगे देखते हैं कि farce characteristic can also be found in Lomo's unrealistic and dramatic clothing and physical appearance. और जो Farce के लक्षण हैं हमको मिलते हैं लोमो के अव्यवहारिक और ड्रामेटिक कपड़ों पे और उसका जो शारीरिक बनावट है उसके ऊपर। The most ludicrous situation is when Natalia drives Lomo out of her house and then she cries for getting married to him. और सबसे ज़्यादा जो मज़ेदार बात है कि जब नतलाया जो है लोमो को घर से बाहर निकाल देती है और बाद में जो है ना उसी से शादी करने के लिए वो जो है रोने लगती है।
Chubko is a bumbling parent who is driven by her daughter's whims. तो चुपको जो है ना एक अनाड़ी पेरेंट है, अनाड़ी पापा है, जो अपनी बेटी के सनक के द्वारा उसका व्यवहार निर्धारित करता है। The play's humour and the characters infantile behaviour make it absurd. और ये जो प्ले का जो ह्यूमर है और साथ ही साथ जो इसके करेक्टर है उनका जो बचकाना या बच्चों जैसा व्यवहार है वो इसको बेतुका बनाता है। The characters on the one hand speak with such courtesy. एक तरफ तो जो करेक्टर है ना बहुत ही सौम्य तरीके से, बहुत ही सभ्य तरीके से बात करते हैं, but on the other hand they do not hesitate to call each other nasty names. लेकिन वही दूसरी तरफ एक दूसरे के साथ ये बिल्कुल भी संकोच नहीं करते, संकोच नहीं करते एक दूसरे को नास्टी नेम से बुलाने के लिए। एंड यूज फाउल लैंग्वेज, और बहुत ही बेईमान व्यवहार एक दूसरे के साथ करते हैं, बेईमानी से बातचीत करते हैं। A farce is best exemplified by Proposal. और ये Farce जो है ना बहुत अच्छे से एग्जाम्पलीफाइड हुआ है Proposal के द्वारा।